हेलो दोस्तों मेरे चैनल फिल्मी स्टोरीज में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम आपको हिंदी सिनेमा के बे जोड़ अभिनेता महवीर शाह की दर्दनाक मौद की जानकारी देते हैं सिर्फ 40 साल की उम्र में उनका अंत जान कर आप चौके बिना नहीं रह सकेंगे भूरी आखें और गोरे चेहरे वाले शानदार अभिनेता का नाम महवीर शाह था बॉलिवूट फिल्मों में निगेटिव रोल में नजराने वाले महवीर शाह असल जिंदगी में बहुत सौम्य और सज्जन इंसान हुआ करते थे इस शानदार चरित्र अभिनेता का जन्म मुंबई में 5 अप्रेल 1960 को गुजराती परिवार में हुआ था महवीर शाह को बच्चपन से ही एक्टिंग करने का शौक था इसी वज़ा से महवीर ने स्कूल के दिनों में ही गुजराती थेटर जॉइन कर लिया था हीरो जैसे दिखने वाले महवीर का सपना हिंदी फिल्मों में हीरो बनने का ही था लेकिन किस्मत को कुछ और ही मन्जूर था थेटर के मंझे हुए इस अभिनेता को पहला ब्रेक सिर्फ 17 साल की उम्र में ही मिल गया था साल 1977 में हिंदी फिल्म अब क्या होगा में उनको ड्राइवर का छोटा सा रोल मिला था इस फिल्म में उनको किसी ने नोटिस नहीं किया फिर साल 1978 में फिल्म आई जूठा कही का इसमें भी उनको मोटर मेकैनिक का छोटा सा रोल मिला 1982 में आई फिल्म गांधी में इन्होंने पहली बार पुलिस वाले की भूमी का निभाई ये फिल्म ही महावीर के करियर के लिए मील का पत्थर साबित हुई इसके बाद उनको कई फिल्मों में काम मिलने लगा इनमें बेयाबरू, आउप्यार करें, भावना, युद्ध, अंकुष और दयावान जैसी फिल्में शामिल हैं महावीर शाह के करियर को उचाई साल 1988 में आई फिल्म तेजाब ने दी इसमें इंस्पेक्टर गुपता के रोल में अभिनेता च्छा गए और इसके बाद तो इनके पास डाइरेक्टरों की लाइन लगने लगी थी महावीर को नकारत्मक भूमिकाएं ही मिला करती थी भ्रष्ट वकील से लेकर घुस्खोर पुलिस इंस्पेक्टर के रोल में भी वो अपनी च्छाप छोड़ने में कामियाब हो जाते थे 1990 में आई पुलिस पबलिक में उनका इंस्पेक्टर खेरा का किरदार तो काफी मशुहूर हुआ था साल 1991 में आई सूपर हिट फिल्म नरसिंभा में जेलर शिंदे के रोल में तो महवीर खूब जचे थे तिरंगा फिल्म में भी उन्होंने जेलर की भूमिका निभा कर खूब वाहवाही बटोरी थी हजीना मान जाएगी बादशाह, पापा दग्रेट, सलाखें जुड़वा से लेकर न जाने कितनी फिल्मों में वो पुलिस वाले के रोल में नजर आए वैसे महवीर अपनी किस्मत से काफी नाकुश भी थे वो कहते थे कि उनको हीरो जैसी शकल तो मिली लेकिन किस्मत ने बना दिया विलेन वैसे वो अमिरीश पुरी, प्राण और गुल्षन ग्रोवर जैसा विलेन बनना चाहते थे दोस्तों इतने बेजोड अभिनेता की मौत बहुत दर्दनाग हुई महवीर अपनी पतनी चेतना, बच्चों और साथियों के साथ साल 2000 में अमेरिका घूमने गए थे 31 अगस्त को वो बाई रोड शिकागो जा रहे थे अचानक एक बड़ी गाड़ी ने उनकी कार को पीछे से जोरदार टकर मार दी इस हादसे में वो बच गए थे लेकिन उनको अपने परिवार की चिंता होने लगी वो हाईवे पर फोरण गाड़ी से बाहर निकले और अपनी पतनी वा बच्चों का हाल लेने लगे मगर उस दिन कुछ और ही लिखा हुआ था अचानक पीछे से तेजर रफ़तार एक दूसरी कारी आई और 40 साल के अभिनेता को रौदते हुए चली गई लोगों ने महवीर को अस्पताल पहुँचाया लेकिन तब तक उनका दर्दनाग अंत हो चुका था दोस्तों आपको महवीर शाह का कौन सा रोल याद है हमें कमेंट में जरूर बताईएगा ऐसी ही और स्टोरीज को जानने के लिए आप मेरे चैनल फिल्मी स्टोरीज को सस्प्सक्राइब भी कर सकते हैं बस बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा